ग्रीन टी पीने के इतने सारे फ़ायदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। अगर बात की जाए फिटनेस और स्वास्थ्य की तो ग्रीन टी के बेनिफिट्स को नकारा नहीं जा सकता। ग्रीन टी के स्वास्थ्य फ़ायदों की वजह से विश्व भर में इसका चलन बढ़ रहा है। इस पर किए गए कई अध्ययनों ने भी इसके औषधीय गुणों को उजागर किया है। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ ग्रीन टी पीने के 16 फ़ायदों के बारे में। सावधानी के तौर पर हम इसके नुकसान के बारे में भी बात करेंगे, जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि जानकारी आगे तक पहुँच सके। और अगर आपने अभी तक unique Tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। अगर आप डेली ग्रीन टी का सेवन करते हैं तो इससे आपको कई फ़ायदे हो सकते हैं। उनमें से 16 फ़ायदों के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। नंबर वन, वज़न कम करने के लिए ग्रीन टी के फ़ायदे। ग्रीन टी वज़न कम करने में फ़ायदेमंद हो सकती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स मेटाबॉलिज्म को बढ़ाकर वज़न कम करने में मदद कर सकता है। एनसीबीआई के एक शोध के अनुसार ग्रीन टी पीने के साथ मध्यम तीव्रता के व्यायाम फैट ऑक्सीडेशन को बढ़ावा देने का काम कर सकते हैं, जिससे मोटापे को नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। नंबर टू, मस्तिष्क के लिए ग्रीन टी पीने के फ़ायदे। ग्रीन टी का सेवन मस्तिष्क के लिए भी लाभकारी हो सकता है। दरअसल इस विषय पर किए गए एक शोध के अनुसार ग्रीन टी चिंता को कम करने के साथ साथ मस्तिष्क की कार्यप्रणाली में सुधार कर सकती है। इसके अलावा यह एकाग्रता बढ़ाने में भी सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकती है। नंबर थ्री, मुंह के स्वास्थ्य के लिए ग्रीन टी के फायदे। ग्रीन टी का सेवन मुंह के स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी हो सकता है। इसके सेवन से मुंह के संक्रमण से बचाव हो सकता है। एक भारतीय अध्ययन के अनुसार green tea catechin P gingivalis और ऐसे ही अन्य बैक्टीरिया जैसे प्रीवोटेला इंटरमीडिया और प्रीविटेला निग्रेसिस को बढ़ने से रोक सकता है। ये सभी बैक्टीरिया मुंह के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं। एक अन्य शोध के अनुसार ग्रीन टी बैक्टीरियल प्लाक को नियंत्रित कर दांतों को खराब होने से बचा सकता है। ग्रीन टी में मौजूद पॉलीफेनॉल्स एंटी प्लाक एजेंट की तरह काम कर मुंह में प्लाक को जमने से रोक सकता है। नंबर फोर, मधुमेह के लिए ग्रीन टी के फायदे। ग्रीन टी पीने के फायदे में मधुमेह से बचाव भी शामिल है। दरअसल जापान में किए गए एक अध्ययन में यह पाया गया कि रोज़ाना एक कप से भी कम ग्रीन टी पीने वाले लोगों की तुलना में प्रतिदिन छः या उससे अधिक कप ग्रीन टी का सेवन करने वाले व्यक्तियों में 33 टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा कम हुआ है। ग्रीन टी में एंटी डायबिटिक गुण होते हैं जो खून में ग्लूकोज के स्तर को कम कर मधुमेह के जोखिम को कम कर सकते हैं। नंबर फाइव, कोलेस्ट्रॉल के लिए ग्रीन टी के फायदे। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के एक रिपोर्ट के अनुसार ग्रीन टी हानिकारक कोलेस्ट्रॉल, जिससे हृदय रोग होने की आशंका बढ़ती है, उसके स्तर को कम कर सकती है। नंबर सिक्स, रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार के लिए ग्रीन टी के फायदे। ग्रीन टी का सेवन रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार करने में भी मदद कर सकता है। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने के साथ साथ शरीर को फ्री रेडिकल से बचाने में मदद कर सकता है। नंबर सेवन, अल्जाइमर के लिए ग्रीन टी के फायदे। ग्रीन टी के सेवन से कई मानसिक बीमारियों का जोखिम भी कम हो सकता है। अल्जाइमर उन्हीं बीमारियों में से एक है। इस बीमारी में दिन प्रतिदिन व्यक्ति की याददाश्त कमज़ोर होने लगती है और निर्णय लेने की क्षमता भी कम हो जाती है। ऐसे में इस बीमारी से बचाव के लिए ग्रीन टी का सेवन किया जा सकता है। नंबर एट, कैंसर के लिए ग्रीन टी के फायदे। नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट के मुताबिक पॉलीफेनॉल चाय के एंटी कैंसर गुणों के लिए जिम्मेदार है। इसमें से सबसे भरोसेमंद ई जी सी जी है। यह मुक्त कणों से लड़ सकता है और कोशिकाओं को डी एन ए क्षति से बचा सकता है। ग्रीन टी में मौजूद पॉलीफेनॉल इम्यून सिस्टम की प्रक्रिया को ठीक कर सकता है। एक शोध के अनुसार ग्रीन टी कुछ खास प्रकार के कैंसर जैसे फेफड़े, त्वचा, स्तन, लीवर, पेट और आंत के जोखिम से बचाव में मदद कर सकता है। साथ ही ग्रीन टी कैंसर कोशिकाओं के प्रसार को रोकने में भी सहायक हो सकती है। नंबर नाइन, रक्तचाप के लिए ग्रीन टी के पीने के फायदे। ग्रीन टी ब्लड प्रेशर के लिए भी लाभकारी हो सकती है। दरअसल एन सी बी आई के एक शोध के अनुसार ग्रीन टी का सेवन ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है। नंबर टेन, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों के लिए ग्रीन टी। ग्रीन टी का सेवन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों के लिए भी लाभकारी हो सकता है। एक अध्ययन में यह बात सामने आई है कि ग्रीन टी में मौजूद कैटेचिन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में अच्छी तरह से अवशोषित हो जाता है और रोगों से लड़ने की क्रिया में सहायता कर सकता है। ऐसे में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों से बचाव के लिए दैनिक जीवन में ग्रीन टी को शामिल किया जा सकता है। नंबर इलेवन, हड्डियों के लिए ग्रीन टी पीने के फायदे। ग्रीन टी का सेवन हड्डियों के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। इसके पीछे ग्रीन टी में मौजूद बायो एक्टिव कंपाउंड हो सकते हैं। दरअसल इसका सेवन बोन मिनरल डेंसिटी में सुधार कर फ्रैक्चर के खतरे को कम कर सकता है। वहीं दूसरी तरफ यह ऑस्टियोक्लास्टिक यानी हड्डी टूटने की प्रक्रिया गतिविधियों कम कर ऑस्टियोब्लास्टिक गतिविधियों यानी कि हड्डियों के बनने की प्रक्रिया में सुधार कर सकता है। नंबर ट्वेल्व, लंबी उम्र के लिए ग्रीन टी के फायदे। ग्रीन टी के फ़ायदे अनेक हैं। लंबी उम्र भी उन्हीं फ़ायदों में से एक है। ग्रीन टी इम्यूनिटी को बढ़ाकर कई बीमारियों से बचा सकती है। ग्रीन टी हड्डियों की समस्या, कैंसर और मधुमेह जैसी बीमारियों के बचाव में सहायक हो सकती है। नंबर थर्टीन, हृदय के लिए ग्रीन टी के फ़ायदे। एक रिपोर्ट के अनुसार ग्रीन टी हृदय के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। इसका सेवन करने से हृदय रोग से भी बचा जा सकता है।
रोज़ाना एक कप ग्रीन टी का सेवन करने वाले व्यक्तियों की तुलना में प्रतिदिन पाँच कप से अधिक ग्रीन टी पीने वाले व्यक्तियों में दिल का दौरा पड़ने व स्ट्रोक से मृत्यु होने का जोखिम 26 प्रतिशत और अन्य सभी कारणों के मृत्यु का जोखिम 16 प्रतिशत कम था। नंबर 14, तनाव में ग्रीन टी पीने के फ़ायदे। एक शोध के अनुसार ग्रीन टी में मौजूद पॉलीफेनॉल्स तत्व एंटी डिप्रेसेंट प्रभाव पैदा कर सकते हैं। इसके एंटी डिप्रेसेंट गुण तनाव की स्थिति में लाभदायक साबित हो सकते हैं। दूसरी ओर ग्रीन टी में मौजूद कैफीन भी तनाव के इलाज में अहम भूमिका निभा सकता है। कम कैफीन युक्त ग्रीन टी के सेवन से तनाव की समस्या से कुछ हद तक राहत मिल सकती है। नंबर फिफ्टीन, त्वचा के लिए ग्रीन टी के फायदे। स्वास्थ्य के साथ साथ ग्रीन टी के फायदे त्वचा के लिए भी हैं। एक अध्ययन के अनुसार ग्रीन टी के अर्क का सेवन या उसके उपयोग से हानिकारक पराबैंगनी किरणों के कारण स्किन ट्यूमर का जोखिम कम हो सकता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी मौजूद होते हैं जो एंटी कैंसर की तरह काम कर सकते हैं। इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल्स एपिगैलोकैटेचिन इसके लिए जिम्मेदार हो सकता है। त्वचा के लिए इसका इस्तेमाल कैसे करें? एक चौथाई कप ठंडे पानी में ग्रीन टी बैग को लगभग पाँच मिनट तक डालकर रखें। समय पूरा होने पर टी बैग को बाहर निकालें और ग्रीन टी के पानी में दो चम्मच गुलाब जल मिलाएं। अब रुई की मदद से इस मिश्रित पानी को सोने से पहले चेहरे को साफ करने के लिए इस्तेमाल करें। नंबर सिक्सटीन, बालों के लिए ग्रीन टी के फ़ायदे। बालों के लिए भी ग्रीन टी लाभदायक साबित हो सकती है, तो इसका इस्तेमाल कैसे करें? तीन से चार ग्रीन टी बैग्स को आधा लीटर पानी में डाल दें। पाँच से दस मिनट तक ग्रीन टी बैग्स को बाहर निकाल लें। शैम्पू और कंडीशनर के बाद ग्रीन टी के पानी से बालों को धो लें। हफ्ते में दो से तीन बार यह प्रक्रिया दोहराई जा सकती है। तो फ्रेंड चलिए आइए अब जान लेते हैं सावधानी के तौर पर ग्रीन टी पीने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। ग्रीन टी के सेवन से पेट दर्द, मतली, लीवर संबंधी समस्या हो सकती है अगर आप ग्रीन टी का अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं। ग्रीन टी में कैफीन मौजूद होता है, ऐसे में इसके अधिक सेवन से अनिद्रा, सिर दर्द, कपकपी और चिंता जैसी समस्या हो सकती है। ग्रीन टी में टैनिक एसिड नामक तत्व होता है जो दांतों में दाग का कारण बन सकता है। ग्रीन टी से जुड़ी ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की जानकारी जानने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें and subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye and take care all of you.